भाइयों और बहनों, Gujarat में आज सर्वोदय के साथ ही आरोग्योदय भी हो रहा है। ये आरोग्योदय अपने आप में एक नया नजराना है। आज भारत के सबसे बड़े कार्डियक अस्पताल के रूप में UN Mehta Institute of Cardiology and Research Centre का लोकार्पण किया गया है। ये देश के उन चुनिंदा अस्पतालों में से हैं जिसमें वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर भी है और उतनी ही आधुनिक हेल्थ फैसिलिटी भी है। बदलती लाइफस्टाइल के कारण हार्ट से जुड़ी समस्या को हम देख रहे हैं, दिनों दिन बढ़ती चली जा रही है, छोटे बच्चों में हो रही है। ऐसे में ये अस्पताल Gujarat ही नहीं, देश भर के लोगों के लिए बहुत बड़ी सुविधा है। भाइयों और बहनों, बीते दो दशकों में Gujarat ने आरोग्य के क्षेत्र में भी अभूतपूर्व काम किया है। चाहे वो आधुनिक अस्पतालों का नेटवर्क हो, मेडिकल कॉलेज हो या हेल्थ सेंटर्स हो, गांव-गांव को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं से जोड़ने का बहुत बड़ा काम किया गया है। बीते छह सालों में देश में स्वास्थ्य सेवा से जुड़ी योजनाएं शुरू हुई हैं, उनका भी लाभ Gujarat को मिल रहा है। आयुष्मान भारत योजना के तहत Gujarat के 21 लाख लोगों को मुफ्त इलाज मिला है। सस्ती दवाइयां देने वाले सवा पांच सौ से ज्यादा जन औषधि केंद्र Gujarat में खुल चुके हैं। इसमें से लगभग 100 करोड़ रुपए की बचत Gujarat के सामान्य मरीजों को हुई है।